नमस्कार दोस्तों, congress के दिग्गज नेता एवं पंजाब congress के अध्यक्ष Navjot Singh Sidhu ने इस्तीफा दे दिया है। Navjot Singh Sidhu ने इस्तीफा देने से पहले Sonia Gandhi को पत्र लिखा था। Navjot Singh Sidhu ने अपने इस पत्र में खुलासा किया है कि क्यों उन्होंने पंजाब congress अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया है। क्या वो पंजाब के नए मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी से नाराज थे? जी हाँ, नवजोत सिंह सिद्धू के इस्तीफे के पीछे की कहानी निकलकर सामने आई है। हालांकि अध्यक्ष पद से नवजोत सिंह सिद्धू के इस्तीफे के तुरंत बाद ही पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की बड़ी प्रतिक्रिया सामने आई है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने क्या कहा है, आपको आगे बताएंगे। जी हाँ, Navjot Singh Sidhu ने पंजाब congress अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने से पहले Sonia Gandhi को उन्होंने पत्र लिखा था। उन्होंने अपने दिए गए इस्तीफे पत्र में लिखा है कि इंसान का पतन समझौते से होता है। मैं congress के भविष्य और पंजाब की भलाई के एजेंडे से कभी समझौता नहीं कर सकता, इसलिए मैं प्रदेश congress कमेटी अध्यक्ष पद से इस्तीफा देता हूं। हालांकि उन्होंने पत्र में ही कहा है कि वो पार्टी के लिए काम करते रहेंगे। जी हाँ, बता दें कि पंजाब में आज चरण सिंह चन्नी के मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा हुआ है और इसके चंद घंटे बाद ही सिद्धू ने Sonia Gandhi को अपना इस्तीफा भेज दिया। अब इसके पीछे कुछ महत्वपूर्ण वजह सामने आई है। दरअसल जब पंजाब में मंत्रियों के नाम तय किए जा रहे थे, तब राहुल गांधी ने पंजाब के मुख्यमंत्री चरण सिंह चन्नी के बातचीत पर इसका फैसला किया। इसमें कहीं भी सिद्धू को शामिल नहीं किया गया, मतलब कि सिद्धू से इस बारे में कोई राय मशविरा नहीं ली गई। हालांकि पहले दिन की मीटिंग में सिद्धू को जरूर बुलाया गया था, लेकिन जब राहुल गांधी शिमला से लौटकर आए तब मीटिंग में सिद्धू को शामिल नहीं किया गया। हालांकि सिद्धू ने Sonia Gandhi को लिखे पत्र में सांकेतिक माध्यम से यह साफ कर दिया कि वो कहीं न कहीं किसी मामले में नाराज हैं। सूत्रों के मुताबिक सिद्धू के नए सीएम चन्नी के साथ उनकी बन नहीं रही थी और उनके कुछ फैसलों से भी सिद्धू नाखुश थे। जी हाँ, सिद्धू के इस्तीफे के पीछे उनकी नाराजगी के मुख्य कारण क्या है? सबसे पहले तो चन्नी के नए कैबिनेट में जिस तरह से पोर्टफोलियो बांटा गया, उससे नवजोत सिंह सिद्धू खुश नहीं थे। नई कैबिनेट में सुखविंदर सिंह रंधावा को गृह मंत्री बनाया गया, जबकि नवजोत सिंह सिद्धू और उनके साथी लगातार सुखविंदर सिंह रंधावा को गृह मंत्री बनाए जाने से नाराज थे और उनका विरोध कर रहे थे। तीसरा, अमृतसर सुधार ट्रस्ट का लेटर चरणजीत सिंह चन्नी द्वारा दिया गया, जबकि यह पत्र सिद्धू द्वारा सौंपा जाना था, यानी इस पत्र को सिद्धू सौंपना चाहते थे। और साथ ही कुछ अफसरों के ट्रांसफर से भी बताया जा रहा है कि सिद्धू खुश नहीं थे। जी हाँ, सिद्धू के इस्तीफे के पीछे ये मुख्य वजह हो सकती है। बता दें कि एडवोकेट जनरल यानी एजी की नियुक्ति को लेकर मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू किसी एक नाम पर सहमत नहीं हो पा रहे थे। जहां सिद्धू चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज कुलदीप सिंह के बेटे डीएस पटवालिया को इस पद पर नियुक्त किया जाए और ऐसा लगभग फाइनल भी हो गया था, लेकिन ऐन वक्त पर सीएम चन्नी के अड़ने के बाद बार काउंसिल के पूर्व अध्यक्ष अनमोल रतन सिद्धू का नाम चल पड़ा। हालांकि हाईकमान की दखल के बाद अमरप्रीत सिंह देओल को एडवोकेट जनरल नियुक्त किया गया था। हालांकि एडवोकेट जनरल की नियुक्ति मामले में चरणजीत सिंह चन्नी यानी उनकी सरकार सवालों में घिर गई थी। बता दें कि चन्नी सरकार ने गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी के बाद हुए कोटकपूरा गोली कांड मामले में आरोपियों के वकील अमरप्रीत सिंह देओल को एडवोकेट जनरल नियुक्त किया था, जिसे लेकर सिद्धू काफी नाराज थे। हालांकि देओल ने सफाई देते हुए कहा था कि उनका बेअदबी मामले से कोई लेना देना नहीं है। वहीं डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के पद को लेकर भी सिद्धू और चन्नी में ठनी थी। जहां एक तरफ नवजोत सिंह सिद्धू चट्टोपाध्याय को इस पद पर लाना चाहते थे, तो वहीं मुख्यमंत्री चन्नी वरिष्ठ आईपीएस इकबाल प्रीत सिंह सहोता को बनाने पर जोर दे रहे थे। हालांकि बाद में इस मामले पर भी चन्नी की ही चली और डीजीपी दिनकर गुप्ता की जगह इकबाल प्रीत सिंह सहोता डीजीपी बने। हालांकि सिद्धू के इस्तीफे को लेकर सिद्धू के खेमे से भी दबी आवाजों में कुछ बातें सामने आ रही हैं। सिद्धू खेमे से जुड़े सूत्रों ने बताया कि नवजोत सिंह सिद्धू एजी एपीएस देओल की नियुक्ति से खुश नहीं थे। साथ ही राणा रणजीत सिंह के शामिल होने से भी सिद्धू नाराज थे। इन सब के अलावा एक वजह यह भी सामने आ रही कि सिद्धू का जो 18 सूत्री एजेंडा है उसे सीएम चन्नी पार्टी आला कमान और कैबिनेट के सामने नहीं रख रहे थे। बताया भी जा रहा है कि सुखजिंदर सिंह रंधावा को गृह विभाग मिलने से भी सिद्धू नाराज थे। हालांकि फाइनली सिद्धू ने पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन उनके इस्तीफे पर पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि वह इस सीमाई राज्य के लिए सही व्यक्ति नहीं है। बता दें कि काफी उठापटक के बाद नवजोत सिंह सिद्धू को पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष का पद मिला था, लेकिन कुछ आकस्मिक घटनाओं के कारण Navjot Singh Sidhu ने आज अपने पद से इस्तीफा दे दिया। अब पंजाब कांग्रेस को यानी पंजाब में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले लगातार इस्तीफे ने झकझोर कर रख दिया है। अब सिद्धू के इस्तीफे को अब कांग्रेस को एक बड़े झटके के रूप में भी देखा जा रहा है।